है तो हेलो हैं चैनल आपको दिए है नए उप्डेट के बारे में जो कि रिसेंट्ली आज रिणे भावा और आपको प्रेट में मिलने वाला है यहाँ पर नीचे Samsung आप्टेट वाले option में यहाँ चले ना डाउनलोड और इंस्टॉल पर तो आप देखेंगे आपको एक नए अपडेट यहाँ पर एविलेबल मिल रहा होगा नीचे की तरफ देखेंगे इस अपडेट में क्या नहीं चेंजी किया गया है यहाँ पर लिखा पैज मिलने वाला एक जुन 2024 का और साथ में इस अपडेट का जो साइज रहेगा 304 MB का यह अपडेट होने वाला है तो पहले कर लेते हैं इसको अपडेट फिर देखते हैं दोस्तों यह हो चुका है अपडेट अपडेट होनी किया मैं इसको फर्स टाइम ही स्टाट कर रहा है मतलब कि सिक्योर्टी का जो लेवल है या सिक्योर्टी जो मन्त है वो जून का अब जून 2024 की सिक्योर्टी आपके समसंग ग्रेक्स के 50 डेस में अपडेट हो चुकी है अब इसको अपडेट करने किया थोड़ा सा चला के देख लेते हैं उसके बाद नेक्स वीडियो में वो टोटल रिव्यो आईगी कि एक्चुल में क्या प्रफॉर्मेंस है कैसा ये मॉइल चल रहा है इस अपडेट के बाद क्या इसमें डिक्रीज कर दिया गया है क्या इंक्रीस कर दिया गया है जैसे इससे पहले वाले अपडेट में हीटिंग के इशू बहुत जादा आ आप देखते हैं इस वाले आपडेट में उन्होंने उसको एक्टिफिकेशन किया है या और जाधा घी कर दिया गया है उसमें बैटरी डेन का भी इशू था इसमें बैटरी डेन होती है यहा नहीं होती हैं, हैंगिंग का, जो भी चीज़ यह सारी चीज़ हम उसको उसके ठीक है यह पूरा complete हो चुका है full on complete हो नहीं हम आ गए नीचे की तरफ यहाँ पर आए software update में and then वहाँ पर आ गए हम last update में अब last update में देखें कि क्या लिखा था साफ सो security update किया गया कुछ enhance feature addon किया गया और कुछ security को बग किया गया इस अपडेट का जो size था 304 MP का यह size है इसमें एक जून दोचुविस की security update यहाँ पर देनी गई है अब यहाँ से बाहर आएंगे आप आएंगे about phone में and then यहाँ जाएंगे software information वाले option पर यहाँ पर आप देखेंगे इसमें 1UI 6.1 ही दिख रहा है वालब 1UI 6.1 नहीं आया है 1UI 6.1 ही है और नीचे आपको security update दिख रहा है zone 2024 का अब इसको थोड़ा सा यूज करके देख लेते हैं कैसा क्या चलता है जैसे मैंने यहाँ पर gallery को खोल लिया gallery को खोलने के बाद यहाँ पर मैं उपर नीचे कर रहा हूं तो आप देख सकते हैं य के अलाबा राइक में आपर contact खोल लूँ या मैं contact खोल लूँ तो आप यह भी देख सकते हैं यहाँ पर भी same voice situation देख रही है और कितना time ले रहा है किसी भी app को खोलने में वह आप देख सकते हैं animation जो आपको दिख रहा होगा about down वाला वो भी आप देख सकते हैं थोड़ा सा लेगिंग करता हो दिख रहा है वो थोड़ा सा लेगिंग करता हो दिख रहा है आप दिखेंगे थोड़ा सा यहाँ पर आपको लेगिंग कर दिख रहा होगा अब मैंने यहाँ पर इतने सारे continue खोल ली है आप देख रहे होंगे मैंने बहुत सारे बहुत सारे यहाँ पर भी खट्टे को को लिया है अगर हम देखें अब यहां पर आप इतने सारे अप्स मैंने continue को लिये उसके बाद भी यहां पर आप speed देख सकते हैं उसके कितना जादा यहां पर आपको दिख रहा होगा अंतर और यहां पर हम camera को भी on कर लें कितना time डेरा camera on करने के सही पता चल जाता है और photo click करके देख लेते हैं उससे भी यहां पर पता चल जाता है कितनी ज़्जादा speed है आप देख सकते हैं कितनी जादा speed में लग लग कितना ज्यादा ऊब आप अब लोगा एंद्य इसको यहां से भी हैं आंग आप देखेंगे अब आप आने के आप देखंगे अभी यहां पर आप पर आपको दिखक रहा होगा थी आप यह से चलाने में अःपने कहले हैं क्या सकते हैं कि आ इसी गोड़ा कैसी। glorino थोड़ा सा पहले से ज़्यादा थोड़ा सा कम लग रहा है थोड़ा सा थेज़ता अब थोड़ा सा यहाँ पर कम लग रहा हो सकता है कि अभी recently डाउनलोड ही है इस बिज़े से भी हो रहा हूँ फिलाल अभी January review यही है अब इसके आने वाले नेक्स वीडियो में फुल रप्यू दूगा एक दिन यूज करके बैटरी डेरिंग हैं बैटरी डेरिंग हीटिंग सब का आपको next update में मिलेगा फिलाल यही अपडेट था और यही मेरी वीडियो थी उमीद ही चैनल गरू सबस्क्राइब करिजएगा थेंक्यो सो मच दोज़ तो प्लीज लाइक दो करें हो और आपको लगता है कुछ कमी में रीडियों में तो में अधिस लाइक बढ़ सकते हैं या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूशन चाहते हैं इस विलेटिट या कुछ भी आप डारेली कमेंट कर सकते हैं या फिर आप डारेकल इंस्टाग्राम करके भी पूश सकते हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप अप्लेट आपको सब्सक्राइब मिले और हो सके तो थैंक यू सो मच